इस वीडियो को अंत तक देखें क्योंकि महादेव जी आपसे कुछ कहना चाहते हैं मैंने तुम्हें चुना है, मैंने तुम्हें विशेश रूप से एक उद्देश्य के लिए बुलाया है मेरे पास आपके जीवन के लिए एक योजना है और यह सभी चीजों को भलाई के लिए कार्या करने की योजना है आप द्रमेतिया निराश हो सकते हैं लेकिन याद रखें कि मैंने आपको बुलाया है अगर आप भगवान को मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक करीं आपका जीवन भयानक नहीं है दुख के उस गड़े से उठो मैंने तुम्हें जीत दिलाने का वादा किया है शैतान को आपको नीचे लाने की अनुमती न दें उठो और लड़ते रहो मुझे तुमसे प्यार है महादेव जी ने उससे कहा मैं पुनरुथान और जीवन हूँ जो मुझे पर विश्वास करता है वो मरने पर भी जीवित रहेगा अगर आप महादेव जी में विश्वास रखते हैं तो येस टाइप करें उसने उनसे कहा सारे जगत में जाकर सारी स्विष्टी के लोगों को सुसमाचार प्रचार करो महादेव जी आपको ठीक उन लोगों के सामने दोबारा जोड़ेगा जिन्होंने आपको तोड़ा था महादेव जी कहते हैं तुम वर्षों से इस सफलता की प्रतीक्षा कर रहे हो कई बार ऐसा लगता था की ऐसा नहीं होने वाला है लेकिन मैंने इसे जीवित रखा जब ऐसा लग रहा था की सब कुछ खो गया है आपने हार नहीं मानी आपने विश्वास बनाए रखा वास्तव में कोई नहीं जानता की आप इसकी वज़े से कितना कुछ जेल चुके हैं अब यह आपका नियत मौसम है मुझे तुम पर विश्वास है चिन्ता मत करो मैं तुम्हें असफल नहीं करूंगा अगर आप भगवान पर भरोसा करते हैं तो 1111 टाइप करी मैं तुम से कहता हूँ तुम किसी भी चीज के लिए प्रार्थना कर सकते हो और यदि तुम विश्वास करते हो कि तुम्हें वह मिल गया है तो वह तुम्हारा हो जाएगा यदि आपको इसकी आवश्यक्ता है तो 5555 टाइप करें महादेव जी आपके स्वास्थ्य, वित्र, शांती और खुशी को बहाल करने की प्रक्रिया में है यदि आप आज से ही अनायास बड़ी मात्रा में धन आकर्शित करना चाहते हैं तो दुष्ट नासा वेग्यानिक द्वारा प्रकट किये गए चोकाने वाले धन रहेसियों को जानने के लिए नीचे दी गई टिपपणियों में लिंक देखें महादेव जी एक नया कार्या कर रहा है भगवान रेगिस्तान में नदियां बना रहा है महादेव जी सूखे स्थानों को प्रचुर स्थानों में बदल रहा है आपको वही मिलेगा जो महादेव जी ने आपके जीवन में देने की प्रतिग्या की है महादेव जी के निकट आओ और वो तुम्हारे निकट आएगा अगर आप महादेव जी में विश्वास रखते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें महादेव जी आज आपसे कह रहे हैं, जब आप नीचे होंगे तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, जब आप छोड़ने का मन करेंगे तब मैं आपको उपर उठाऊंगा, और जब चीजे ब्रमित करने वाली लगेंगी तो मैं आपका मार्ग दर्शन करूंगा, मैं जो आज आप जिस किसी के बारे में प्रार्थना कर रहे हैं, विश्वास रखें कि महादेव जी उसे पूरा कर रहा है, मुझे पता है कि ये समय आसान नहीं रहा है, कभी कभी ऐसा करना बहुत कथिन लगता है, अपने दिल में विश्वास रखें कि आपकी स्थिती में बदला आप जहां भी हैं, जो भी आप सामना कर रहे हैं, भगवान आपके साथ हैं. मैं आज आपके जवाबों, आपकी चनगाई, आपकी आशीशों और आपके जीवन में महादेव जी की कृपा के लिए विश्वास कर रहा हूं. अगर आप मानते हैं, तो 7777 टाइप करें. महादेव जी, आज के लिए धन्यवाद, प्रभू जब मैं इस सप्ता से गुजरता हूं तो मुझे पहचानने में मदद करें कि यह मेरे बारे में नहीं है, यह इस बारे में नहीं है, कि मैं कौन हूं. लेकिन आप मेरे माध्यम से कौन हैं, आपकी तलाश जारी रखने और आ तथास्तू. जब आप समझते हैं, कि महादेव जी कभी देर नहीं करते हैं, तो आप अलग तरह से प्रतीक्षा करते हैं. प्रिया महादेव, मैं केवल आपके बिना शर्थ प्यार और मेरे जीवन में आशीरवाद के लिए आपको धन्यवाद देना चाहता हूं. मैं हर दिन जागने, स्वस्थ और खुश रहने के अफसर के लिए आभारी हूं. मैं अपने परिवार, दोस्तों और उन सभी का शु जो मेरा मार्गदर्शन करता है, और मेरी जीवन में आपकी निरंतर उपस्थिती है. अगर आप महादेव जी में विश्वास रखते हैं, तो येस टाइप करें. महादेव जी कहते हैं, मैं रास्ता बनाने वाला हूं. जब कोई रास्ता नजर नहीं आता तब भी, मैं तु पर प्रतीक्षा करो. आपका आशीरवाद प्रतीक्षा के लायक होगा. 9999 टाइप करें यदि आप भगवान के आशीरवाद में विश्वास करते हैं. याद रखीं, जहां प्रेम है, वहां जीवन है. जहां जिन्दगी है, वहां आशा है. जहां आशा है, वहां विश्व जहां विश्वास होता है वहां चमतकार होते हैं। जहां शांती है, वहां महादेव जी है। और जब आपके पास भगवान है, तो आपके पास सब कुछ है। महादेव जी कोई विकल्प नहीं है, महादेव जी उत्तर है। यदि आप इस पर विश्वास करते हैं, तो येस, टाइप करें। इस वीडियो को लाइप करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। कुछ लोग आपके जीवन में आपके द्वारा किये गए सभी कारियों को लेने के लिए आएंगे और वे आपको खाली हाथ और फसे हुए छोड़ देंगे। आपके जीवन को नश्ट करने के बाद, वे अपना अगला शिकार खोजने के लिए गायब हो जाएंगे। धान्या है, वो आत्मा जो इस तरह की क्रूरता से उबर जाती है, क्योंकि उनकी बुद्धी समुद्ध के छोर से भी गहरी होगी। कभी कभी हमें अपनी आत्मा को पाने के लिए सब कुछ खोना पड़ता है, हमें चिकित्सकों और शिक्षकों के रूप में फिर से जन्न लेने के लिए अंदर मरना होगा। आपका सबसे बड़ा उभार आपके गहरे दुखों, पच्चतावे और शर्म के अंदर है, छिप कर बाहर आओ, दुनिया को तुम्हारी कहानी सुनने की जरूरत है, हमारे छिपने के आओ, इतनी तूटी आत्माओं को अब तुम्हारी जरूरत है, शान्ती और आराम के लि नियंत्रन में है, आज मैं आपके प्रावधान, सुरक्षा और मेरे लिए योजनाओं पर भरोसा कर रहा हूं, क्योंकि मैं जानता हूं कि आप मेरी हर जरूरत और इच्छा की परवा करते हैं, मैं जानता हूं कि मैं आराम कर सकता हूं, मुझे शान्ती दे क्योंकि मैं आप सभी आराम और शांती के स्रोत हैं, इसलिए खृपया मुझे इस कठिन क्षण में साथ बना दें। मेरी आत्मा को उपर उठाएं क्योंकि मैं दू, ख़, और शोक से दब गया हूं। मेरे दिल को अपने प्यार से भर दें, और आने वाले सुनहरे दिनों को देखने में मेरी मदद करें। मुझे आशा को फिर से खोजने दो, महादेव जी के नाम में, तथास्तू। मेरे परमेश्वर, मैंने तुझ पर भरोषा रखा है, मुझे तुम पर भरोषा है, मुझे लजजित न होने दें। मैं भाग्यशाली नहीं हूं, मैं धन्या हूं। मेरे पास चो कुछ भी है वो महादेव जी की क्रिपा और क्रिपा के कारण है। अगर आपको महादेव जी की कृपा चाहिए तो 5555 टाइप करें। विकर्षनों को अनुमती देना बंद करें जिससे आपका ध्यान इस बात से हज जाए कि महादेव जी ने पहले से ही जो वादा किया है, वो आपके आगे है। लोगों के साथ वैसा व्यवाहार न करें जैसा वे आपके साथ करते हैं। चाहिए प्राप्त करने के लिए हर-hर महादेव टाइप करें। आपकी आत्मा महादेव जी से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। इसे आगे देखी इस संदेश में कुछ ऐसा है जो आपकी जीवन में प्रचुरता प्रकट करने में मदद करेगा क्रपिया इसे नजर अंदाज न करी